Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी प्यारे बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम लोग एक बहुत ही सुनहरा सा सफर स्टार्ट करने जा रहे हैं। यह सफर हमारा आने वाले 22 दिनों का सफर है, यानी कि हरियाणा के कुल एक एक करके 22 जिलों को हमने विस्तार से पढ़ लेना है इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारे इस सफर को। बहुत ही सुनहरा सफर रहने वाला है, आप जुड़े रहिए हमारे साथ में। स्टार आईक्यू चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस जरूर करिएगा। स्टार आईक्यू टेलीग्राम चैनल है, स्टार आईक्यू एप्लीकेशन है, सभी को आप लोग जो है वो ज्वाइन करें, जरूर रखिएगा फर्दर और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। शुरुआत करते हैं हम लोग, देखिएगा कहां से शुरुआत। एक काम करते हैं हम लोग, हरियाणा का मैप है, ऊपर से नीचे अगर हम लोग आएंगे तो वहां से हम स्टार्ट कर देंगे। जैसे सबसे पहले पंचकुला है, उसके बाजू में लगता अंबाला है, फिर यमुनानगर है, फिर आपका करनाल है। ऐसे आप लोग ऊपर से नीचे धीरे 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 आते रहेंगे और एक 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 करके बारी बारी इन जिलों को पढ़ दे, पढ़ डालेंगे। आसान है, बहुत ही आसान है, बस आप लोगों को हल्का सा ध्यान देना है और बहुत मजा आएगा पढ़ते टाइम पे आपको। चलिए शुरुआत करते हैं, हेडिंग बनाते हैं हमारी। क्या हेडिंग रहेगी जी? हेडिंग हमारी रहेगी पंचकुला, ठीक है जी। सबसे पहली बात, जब भी आप लोग किसी भी डिस्ट्रिक्ट को पढ़ा करते हैं तो क्या चीज पढ़ेंगे आप? ये पढ़ेंगे सर इस डिस्ट्रिक्ट की ना स्थापना कब हुई थी। भाई इससे ज्यादा तो और क्या पढ़ेंगे, ठीक है ना। सबसे पहली तो बात यही पढ़ेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी, या आप लोग इसका दूसरी चीज पढ़ सकते हैं, दो ही चीज आपके मन में आएगी, ठीक है ना। क्या कि इस डिस्ट्रिक्ट की स्थिति कहां पे है, हरियाणा में जो है ना ये डिस्ट्रिक्ट कहां पे पड़ता है, बस बात इतनी सी है। सबसे पहले गुरुजी मेरे मन में दो ही सवाल है। क्या सवाल आया कि पंचकुला गुरुजी आप पढ़ा रहे हो, कोई भी जिला गुरुजी आप पढ़ा रहे हो, तो उस जिले की स्थापना कब हुई है, एक सवाल। और स्थापना से भी जरूरी सवाल है कि वो है कहां पे। ऐसे तो हमें पता है कि कहां पे है, जिस जिले में आप रहते हो उससे आपको किलोमीटर भी शायद क्या पता पता हो, लेकिन आपको वो सवाल एग्जाम के लिए तो है नहीं। एग्जाम के लिए सवाल है कि दिशा वाला सवाल, यानी कि डायरेक्शन वाला। अब सवाल ये आता है डायरेक्शन तो कुल कितनी है, चार। नहीं नहीं नहीं, चार प्लस चार टोटल आठ डायरेक्शन है। चार तो आपकी सीधी सीधी होएगी स्ट्रेट फॉरवर्ड, और चार सिबलिंग डायरेक्शन भी तो आती है आपकी, ठीक है जी। तो आप लोग अगर रीजनिंग के हिसाब से बात करते हैं तो आप लोग इस तरीके से डायरेक्शन वाला टॉपिक आपने रीजनिंग में पढ़ा होगा, I think बहुत बार पढ़ा होगा। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, और जी ये क्या है आपका, ये वेस्ट हो गया आपका, ठीक है। अच्छा, इनके सिबलिंग डायरेक्शन कौन से हैं? जैसे नॉर्थ और वेस्ट है तो ये वाले डायरेक्शन कौन सा हो गया आपका, नॉर्थ वेस्ट हो गया। ये नॉर्थ ईस्ट वाला डायरेक्शन हो गया आपका, ये आपका साउथ ईस्ट वाला हो गया, ठीक है, और ये आपका साउथ वेस्ट, जहां से एक मानसून आता है जो कि पूरे भारत में 90% से ज्यादा बारिश करवाता है, और अभी, अभी के दिनों में वो एक्टिव भी चल रहा है फिलहाल।
तो देखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए पंचकुला की स्थिति क्या है, पंचकुला की स्थिति क्या है, पंचकुला की स्थिति भाई अगर सीधा ही सवाल है तो नॉर्थ है। हरियाणा के किस दिशा में है, तो हरियाणा के सीधे ही सवाल में आती है बात तो उत्तर दिशा में आता है, ठीक है जी। ये तो बहुत ही साधारण हुआ। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि एक्यूरेट पूछा जाए, भाई बिल्कुल सही स्थिति चेक कर रहे हो आप, तो इसकी बिल्कुल सही स्थिति बेटा देखो उत्तर तो ये रहा आपका, और थोड़ा सा इस साइड टिल्टेड है ये, ठीक है ना, किस साइड, नॉर्थ ईस्ट साइड। तो भाई बिल्कुल ठीक मैं लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, उत्तर पूर्व दिशा में जो है वो हरियाणा के पड़ता है पंचकुला जिला। बस ये हुआ आपका एक सवाल बिल्कुल ठीक, क्या कि हरियाणा में पंचकुला की स्थिति किधर है। भाई आप अपने याद करने के लिए तो क्या याद करेंगे, नॉर्थ साइड में है, लेकिन अच्छे तरीके से याद करना है, पेपर वाइज पेपर में सही सवाल करना है, तो ये उत्तर और पूर्व में हल्का सा टिल्टेड है। जैसे हमारा हार्ट होता तो सेंटर में है, लेकिन टिल्टेड किधर है, टुवर्ड लेफ्ट साइड, थोड़ा सा लेफ्ट की साइड टिल्टेड है। इस तरीके से ही जो है आप लोग इसको पढ़ा करते हैं। एक तो बात जी मेरे याद हो गई है, मुझे समझ में भी आ गई है, बहुत अच्छी बात है, समझानी तो थी और याद भी करवानी थी। अब दूसरी बात आती है जी, स्थापना कब हुई थी। बात यूं हुई प्यारे बच्चों, तारीख है 15 अगस्त, जब हम लोग आजाद हुए थे, जब आजाद हुए थे तब नहीं, जिस दिन आजाद हुए थे उस तारीख को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, क्या हम लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। लेकिन ये कौन से साल का स्वतंत्रता दिवस था सर, तो ये 15 अगस्त और उन्नीस सौ पिचानवे का जो है ना ये स्वतंत्रता दिवस था। चौधरी भजन लाल जी का, हरियाणा के पूर्व सीएम रह चुके चौधरी भजन लाल जी का ये सपना था कि इस जिले को हरियाणा का पेरिस बनाया जाए, ठीक है ना, और ये इस जिले का बहुत ही अच्छे तरीके से सर्वांगीण विकास किया जाए, एक एक तरीके का विकास हो। खैर पेरिस तो नहीं बन पाया उतने अच्छे से अब तक, अब जाके कुछ इसमें थोड़ा बदलाव हुआ है। अगर मैं रिसेंट करंट अफेयर की बात करता हूं तो यहां पंचकुला के अंदर पंचकुला न्यू सिटी के रूप में इसको जो है बनाया जाएगा। इसके बहुत सारे प्रोजेक्ट लॉन्च किए गए हैं, मैंने करंट अफेयर में आप लोगों से शेयर किए होंगे स्टार आईक्यू चैनल पे। के अलावा जो है ना पंचकुला के लिए आप अगर बात करें तो पंचकुला के अंदर रिसेंटली मोरनी पहाड़ी और वहां पे कुछ पर्यटक स्थल है, उनका भी रिसेंटली 20 जून 2021 को हरियाणा के सीएम ने उद्घाटन भी किया है। जैसे पैराग्लाइडिंग जैसे गेम है, मोटर बोट जैसे गेम है, उनका भी उद्घाटन हुआ है। तो खैर हरियाणा का पेरिस बनाने का सपना उनके बहुत साल बाद, अब देखो कितने साल हो गए, 24-25 सालों के बाद में हल्का हल्का थोड़ा नजर आने लगा है कि शायद इसका थोड़ा विकास हो, जो भी बात है, पर दोस्त बात आपकी यहाँ पे क्लियर हो चुकी है, ठीक है सर। अब तीसरी बात क्या आती है, तीसरी बात आती है सर इस जिले का क्षेत्रफल और बताइएगा, यानी कि इस जिले का एरिया जो है ना वो कितना है, टोटल एरिया यानी कि क्षेत्रफल के बारे में बताइएगा। क्षेत्रफल कोई बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन कितना है सर, आठ सौ वर्ग किलोमीटर, ठीक है ना, वर्ग किलोमीटर जो है ना इसका क्षेत्रफल है। आप हिंदी में भी लिखें चाहे इंग्लिश में भी लिखें चल जाएगा, वर्ग किलोमीटर। सर ये इतना एरिया क्षेत्रफल किसी और जिले का, मतलब अगर आप बाकी जिलों से इसे कंपेयर करें तो क्या कहने वाले हैं? तो मैं बाकी जिलों से कंपेयर करूं ना तो ये दूसरा सबसे छोटा जिला है जी। ये आप लोग इसके लिए कमेंट कैप्शन डाल सकते हैं। क्या डालेंगे जी? ये हरियाणा में दूसरा सबसे छोटा जिला, दूसरा सबसे छोटा जिला है जी। सर दूसरा सबसे छोटा जिला है तो पहला भी बता दो ना साथ के साथ में। चलो जी वर्बली बता देता हूं, फरीदाबाद हरियाणा में सात सौ इकतालीस दशमलव आपका पॉइंटों में है डेटा, आप सात सौ इकतालीस अभी याद करिएगा, सात सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर का एरिया के साथ में आपका फरीदाबाद जो है वो पहले स्थान पे है। फरीदाबाद करवाऊंगा तब आपको अच्छे से बताऊंगा, फिलहाल के लिए इतना याद करें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से पंचकुला आता है जी कौन से स्थान पे, दूसरे पे आता है, मतलब दूसरा सबसे छोटा जिला यूं कहिएगा, आठ सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर एरिया है आता है इसका। बात क्लियर हुई आपकी, बहुत अच्छी बात है। अगला पॉइंट क्या आता है सर? अगला पॉइंट हमसे पूछा जा सकता है किसी भी जिले के लिए, इस जिले की जनसंख्या के बारे में बताइएगा, ठीक है ना। जनसंख्या, भैया जनसंख्या लोगों की जनगणना के आधार पे बात करें, और लोगों की जनगणना हुई कब थी जी? ये 2011 में, लास्ट टाइम तो 2011 में ही हुई थी, उसके बाद तो अब हुई नहीं है। तो 2011 की जो जनगणना थी ना, उसमें क्या पता लगा हमें? उसमें यह पता लगा कि हरियाणा में सबसे कम जनसंख्या इसी जिले की है, सबसे कम, ठीक है ना, सबसे कम जनसंख्या इसी जिले की है। ये बात आपको याद रखनी है। गुरुजी कितनी है? देखो आपको एक्यूरेट डेटा ना भी याद हो तो चलता है, ऐसा कोई खास जरूरी नहीं है। वैसे पांच लाख इकसठ हजार दो सौ तिरानवे है, ठीक है ना, लिख देते हैं पांच लाख इकसठ हजार दो सौ तिरानवे है, लेकिन आप ये डेटा ना भी याद करें तो चल जाएगा, ऐसी कोई जरूरी नहीं है। तो क्या याद करें हम? ये याद करें कि 10 लाख से कम, ठीक है ना, ये आंकड़ा जरूरी है आपके लिए, ठीक है, 10 लाख से कम, 10 लाख से कम वाले जनसंख्या वाले जिलों में कौन सा स्थान है इसका? यही है, सबसे कम में यही आता है भैया आपका, भाई लगभग साढ़े पांच लाख, आप मतलब पांच इकसठ दो सौ तिरानवे, ये जरूरी नहीं है याद करना, कई बार किताबें भी हल्का फुल्का अप एंड डाउन कर देती है इसमें। तो आप इसमें क्या याद करें, आप इसमें लगभग साढ़े पांच लाख याद कर लें या तो, या आप याद कर लें 10 लाख से कम में ये जो है हरियाणा में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला आता है जी। बात पल्ले पड़ गई होगी आपको, बहुत अच्छी बात है। अब अगली बात सर जी समझाइए, अगली बात ये आएगी कि सर जी इसकी तहसीलें कितनी है, ठीक है ना, यहां पे लिख देते हैं हम लोग, ठीक है ना, इसकी तहसील के बारे में बात करते हैं हम लोग, ठीक है, तहसील।
तहसील कितनी है जी इसकी? हरियाणा के इस जिले की तहसील है तीन। तीन तहसील कौन कौन सी है जी? पहली तो है प्यारे बच्चों पंचकुला है, ठीक है ना, पंचकुला ही है। दूसरी कौन सी है जी? दूसरी इसकी प्यारे बच्चों है रायपुर रानी, ठीक है ना, दूसरी है इसके अंदर रायपुर रानी है। तीसरी कौन सी है जी? तीसरी आप लोगों ने सुनी होगी, बहुत ज्यादा चर्चा में है, कालका, ठीक है ना, कालका। कालका आपकी जो विधानसभा सीट है, यहां के विधायक प्रदीप चौधरी आपने सुना होगा, जिसकी सदस्यता कुछ टाइम पहले जो है ना हिमाचल प्रदेश में एक क्रिमिनल केस के चलते रद्द कर दी गई थी, लेकिन रिसेंटली हरियाणा के विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता के द्वारा जो है उनकी विधायकी जो है वो दोबारा से बहाल कर दी गई है। थोड़े टाइम पहले ऐसा था कि वहां पे उपचुनाव हो गए, लेकिन अब कोई उपचुनाव वहां नहीं होंगे। एक ही सीट पे उपचुनाव होने हरियाणा में अभी ऐलनाबाद पे, आपको पता है ना, वहां पे चौटाला साहब ने कृषि कानूनों के विरोध में इस्तीफा दे दिया था इस वजह से। तो बात है कि हरियाणा में अभी वर्तमान में ये पंचकुला जिले में तीन आपकी जो है वो उप तहसील है जी, ठीक है ना, सॉरी तहसील है आपकी, पंचकुला है, रायपुर रानी है और कालका है। ये रायपुर रानी वैसे भी बहुत कोई नॉर्मल चीजों में नहीं आती है, ठीक है ना। इसको आप लोग ना एक कमेंट डाल सकते हैं रायपुर रानी के लिए क्या, कि ये हरियाणा की नैनो सिटी कहलाती है। आपके पेपर में यहां से लिखा दिख रहा है आपको, ठीक है, दिख जाएगा आपको, ठीक है ना। इसे कहते हैं हरियाणा की नैनो सिटी, ठीक है, हरियाणा की नैनो सिटी, ठीक है ना, नैनो सिटी। अब गुरुजी नैनो सिटी का मतलब क्या है, क्या बताना चाहते हो नैनो सिटी से? नैनो मतलब होता है बहुत छोटा। अगर आप साइंस के अकॉर्डिंग बात करते हैं टेन पावर माइनस नाइन होता है नैनो आपका। तो नैनो उपकरण देखो, आजकल वैसे भी नैनो पे बहुत ज्यादा जो है जोर दिया जा रहा है। पहले बड़ी बड़ी सिम यूज करते थे, आजकल नैनो सिम यूज करने लग गए, नैनो पार्टिकल्स आने लग गए। अरे और तो छोड़ो, रिसेंटली इफ्को ने नैनो यूरिया बना दी है। आपने पढ़ा ना मेरे से करंट अफेयर में, haryana current affair में, कहां तो नॉर्मल यूरिया होती थी, अब नैनो यूरिया लिक्विड यूरिया आ गई है। क्योंकि ये पार्टिकल बहुत ही छोटे, धीरे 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 चीजों का साइज, मोबाइल फोन है, इसके अंदर कितने सारे SMD surface mounted device use होते हैं, पता नहीं बहुत ही छोटे छोटे से आपके जो है मतलब धीरे धीरे साइज को रिड्यूस। इवन आप लोगों ने सैटेलाइट्स को भी, कलाम सैटेलाइट आपने करंट अफेयर में पढ़ा होगा, एक ग्राम का ही भार रखा गया भाई, ठीक है ना, नैनो सैटेलाइट्स में आ गया। तो धीरे धीरे उस पर योगदान दिया जा रहा है। और हरियाणा में ये नैनो उपकरण जहां पे छोटे छोटे गैजेट्स बनते हैं, कहां बनते हैं सर? ये बनते हैं रायपुर रानी। रायपुर रानी कहां है सर? पंचकुला में। और इसी वजह से इसको क्या कहते हैं, हरियाणा की नैनो सिटी का टैग दिया गया है। ये आपसे सवाल कभी पेपर में पूछा जाए तो आप आसानी से बता दीजिएगा, ठीक है। आपने आ, कभी हॉटमेल के बारे में पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, बताओ मुझे, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा आपने? पक्का पढ़ा होगा आपने हॉटमेल, ठीक है ना, हॉटमेल।
हॉटमेल जो है इसको बनाने वाले हैं समीर भाटिया, ठीक है ना, समीर भाटिया। और ये समीर भाटिया जो है इसी नैनो सिटी से ही रिलेटेड है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। जैसे जीमेल है, सेम सेम वैसे वैसे हॉटमेल है, और हॉटमेल को बनाने वाले समीर भाटिया हैं, ये भी इसी रायपुर रानी के हैं। मतलब आप यूं कहिए कि ये रायपुर रानी पंचकुला डिस्ट्रिक्ट का एक इंडस्ट्रियल सेंटर है, एक इंडस्ट्रियल हब है। और किस प्रकार की इंडस्ट्री है यहाँ पे? यहाँ पे नैनो टाइप की इंडस्ट्री है, यानी कि यहाँ पे नैनो गैजेट्स, नैनो जो आपके ऑपरेटर्स कहिएगा, ये सारे बनते हैं और इसी वजह से इसको हरियाणा की नैनो सिटी आप कहा करते हैं। बात पल्ले पड़ गई होगी आपको, बहुत ही अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं आप लोग, तहसील कर ली तो उप तहसील भी बता दो सर जी, ठीक है जी। तो यहाँ पे अगला आप लोग कमेंट डालिएगा उप तहसील का, ठीक है, उप तहसील। अब सर उप तहसील कौन कौन सी है, मतलब कौन कौन सी कहिएगा या कितनी उप तहसील है ये बताइएगा। तो उप तहसील आपकी बरवाला, मोरनी और रायपुर रानी, अगेन तीन है। बरवाला, गुरुजी बरवाला तो मैंने सुना है हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में भी है, बिल्कुल हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में भी बरवाला है और एक पंचकुला में भी बरवाला आता है, ठीक है ना। बरवाला के अलावा मोरनी, नो डाउट सबको अच्छे से पता है मोरनी पहाड़ी के बारे में तो, ठीक है। और इसके अलावा तीसरा तो आपको यही याद करना है रायपुर रानी, ठीक है जी, रायपुर रानी, ये तीन तो आपको याद करने ही करने हैं यहाँ पे। ये उप तहसील है। सर उपमंडल कौन कौन से हैं इसके, ठीक है जी, उपमंडल की बात की जाए यहाँ पे उपमंडल, तो उपमंडल यहाँ के बेटा है आपके मेनली दो ही है। एक तो आता है कालका, ठीक है ना, कालका, जिसका पुराना नाम पाणिनि की अष्टाध्यायी में कालकूट दिया गया है, ठीक है ना, ये तो आपको खैर वैसे भी आगे बताऊंगा। और दूसरा खुद क्या है जी, दूसरा खुद है पंचकुला, इस बात को भी आप लोग याद रख लीजिएगा। कालका और पंचकुला दोनों ही उपमंडल है। सर खंड, खंड बोले तो ब्लॉक, ठीक है ना, खंड या ब्लॉक कौन कौन से हैं, खंड या जो ब्लॉक है ना वो कौन कौन से हैं सर जी। तो खंड या ब्लॉक के बारे में हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, तो पहला जो ब्लॉक है वो आपका बरवाला खुद ही है, ठीक है जी, बरवाला है आपका ब्लॉक पहला। दूसरा ब्लॉक कौन सा आता है यहाँ पे, दूसरा ब्लॉक आता है यहाँ पे रायपुर रानी, ठीक है जी, रायपुर रानी आता है दूसरा ब्लॉक। अच्छा, बरवाला है, रायपुर रानी है, फिर कौन सा आता है, फिर आता है पिंजोर। सुना होगा आप लोगों ने पिंजोर के बारे में, यादवेंद्र गार्डन के बारे में आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा, पिंजोर गार्डन ही बहुत ज्यादा फेमस है। और एक आपका आता है मोरनी आता है, ठीक है ना, मोरनी पहाड़ी। इनको एक बार आप फिर से रिवाइज करिएगा क्योंकि ये डेटा थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला बन जाता है, क्योंकि भी कौन सा किधर है कौन सा किधर है। पंच तहसील की बात करते हो तीन है, पंचकुला, रायपुर रानी, कालका। उप तहसील कौन सी है, बरवाला, मोरनी, रायपुर रानी। उपमंडल कौन से हैं, कालका और पंचकुला दो ही है। खंड कौन कौन से हैं, बरवाला, रायपुर रानी, पिंजोर है आपके, ठीक है ना, पिंजोर है और के साथ में मोरनी है। इतने बात आप लोगों को यहां से याद कर लेनी है।
सर पंचकुला का कोई पुराना नाम भी था क्या? अभी अब से पहले पंचकुला का कोई पुराना नाम भी रहा हो? हाँ हाँ, पंचकुला का एक पुराना नाम भी था, ठीक है ना। तो आप अगला कमेंट डालिएगा पंचकुला का पुराना नाम, ठीक है, पंचकुला का पुराना नाम क्या नाम था सर जी इसका? पुराना नाम इस जिले का था पंचमपुर। क्या नाम था जी? पंचमपुर नाम था इसका। पंचमपुर होने का मतलब क्या है? देखिएगा, इसको पंचकुला कहा है। पंच का मतलब होता है पांच, कुला मतलब होते हैं कुएं, ठीक है। तो ये पांच कुओं का शहर बोला गया है, इसी करके इसको पंचमपुर भी कहा गया है। तो पंचकुला पांच कुओं का शहर कहिएगा आप लोग इसे, ठीक है, या पंचमपुर कहिए, ये इसका पुराना नाम है। सर इसके कोई उपनाम भी है क्या? ठीक है ना, उपनाम, उपनाम आप जानते हो क्या होता है? उपनाम मतलब जैसे आपको प्यार से आप की पत्नी को, आपका कोई भी नाम है, पत्नी को आप जानू बुला देते हो प्यार से, वो उपनाम है। वैसे वैसे जानू जानूड़ी मतलब कुछ भी कह देते हो आप, चलता है, ठीक है। तो उपनाम क्या है भाई इसका? तो उपनाम जो है ना इसका क्या रहेगा, इस जिले का भारत की ट्राई सिटी कहते हैं इसे, ठीक है ना, भारत की ट्राई सिटी के नाम से इसे पुकारा जाता है, ट्राई सिटी कहते हैं। और ट्राई सिटी का मतलब क्या है सर? ट्राई सिटी मतलब तीन शहर है, और तीन शहर कौन कौन से हैं? एक शहर है आपका यहाँ पे कौन सा जी? चंडीगढ़ आता है, ठीक है ना, चंडीगढ़ है। दूसरा कौन सा आता है? दूसरा आता है मोहाली आता है। और तीसरा शहर कौन सा आता है जी? चंडीगढ़ हो गया, मोहाली हो गया, और एक खुद ही पंचकुला आपका आ ही गया, ठीक है। मतलब पंचकुला वाला शहर, तीनों इकट्ठे ही तो लगते हैं आपके, ये तीनों इकट्ठे ही तो लगते हैं। मतलब भारत का, हरियाणा का एकमात्र ऐसा जिला जो कि केंद्र शासित प्रदेश और के साथ में किसी राज्य, मतलब किसी राज्य के साथ भी लग रहा है, केंद्र शासित प्रदेश के साथ में लग रहा है, तो वो यही है। राज्य तो हो गया इसका पंजाब हो गया, पंजाब मोहाली में पड़ता ही पड़ता है, ठीक है जी। और के साथ में आपका चंडीगढ़ हो गया, पंचकुला, पंचकुला का एक्चुअली मोरनी वाला इलाका लगता है आपका, इनके साथ में टच होता है। खैर, आप लोगों को इतनी बातें यहां से जो है समझ लेनी है, याद कर लेनी है, बात पल्ले पड़ गई होगी। एक सेकंड में क्विक रैप अप कर लेते हैं, उसके बाद में हम लोग इसको साफ करके कुछ और नया सीखते हैं। कौन सा जिला पढ़ा रहे हो सर? पंचकुला पढ़ा रहे हो। पंचकुला की स्थापना कब हुई? 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को हुई। स्थिति यानी कि लोकेशन कहां पे? हरियाणा के नॉर्थ साइड में, एक्यूरेट बात करो तो उत्तर पूर्व में है। क्षेत्रफल एरिया, एरिया कितना है सर? आठ सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर है। आप मतलब किलोमीटर स्क्वायर ऐसे भी लिख सकते होते, ठीक है। अच्छा सर, दूसरा सबसे छोटा जिला है, पहला कौन सा है जी? पहला पड़ता है आपका फरीदाबाद है। जनसंख्या, जनसंख्या कितनी है जी? अब जनगणना होती है हर दस साल बाद में, दो हजार ग्यारह की अगर आप लोग डेटा लेके चल पा रहे हैं तो सबसे कम जनसंख्या इसी की है हरियाणा में, साढ़े मतलब दस लाख से कम, साढ़े पांच लाख के आसपास। आप लोग वैसे भी याद कर सकते हैं पांच लाख इकसठ हजार दो सौ तिरानवे, ये डेटा भी याद करें तो चलता है, वरना साढ़े पांच वाला करें वो ज्यादा ठीक रहेगा।
तहसीलें कौन सी है सर? तीन तहसील है इसकी, जैसे पंचकुला है, रायपुर रानी है और कालका। रायपुर रानी को सर ने हरियाणा की नैनो सिटी के लिए नाम दिया है। उप तहसील बरवाला, मोरनी, रायपुर रानी। उपमंडल में कालका और पंचकुला का नाम आ रहा है। खंडों में बरवाला, रायपुर रानी, पिंजोर और मोरनी का नाम आ रहा है। पुराना नाम इसका पंचमपुर, पंचकुला पांच कुलों या पांच कुओं का शहर। उपनामों में भारत की ट्राई सिटी, चंडीगढ़, मोहाली और खुद पंचकुला तो आता ही है। मेरे हिसाब से आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कॉपी पे लिख सकते हैं, जैसा आपको उचित लगे करिएगा। आगे बढ़ते हैं और कुछ नया सीखते हैं, कुछ नई चीज करते हैं। इसके अंदर आगे की बातें हमारी, इसके मंदिरों की बात करते हैं, इस जिले के, इस जिले की इंडस्ट्रीज की बात करते हैं हम लोग, इस जिले के कोई खास व्यक्ति रहे होंगे उनकी भी बात कर लेते हैं हम लोग। आसान है, बहुत आसान है, पढ़ाई करना कोई खास मुश्किल नहीं है, हल्का सा ध्यान दिया जाए। इस वीडियो पे दो ही बार देखना है, एक बार देखोगे तो आपको चीजें समझ में आ जाएगी, दूसरी बार में याद हो जाएगी, बस बात ही खत्म। फिर करना क्या है आपको। और ऐसे करते करते आप हरियाणा के सारे जिले जो है एक एक करके पढ़ लेना जी। चलो जी, आपको ये बात में समझ में आ गई है। अब आगे की बात आपको पढ़नी है, क्या पढ़नी है जी? आ, अगली बात उद्योगों की बात करते हैं आप लोग, ठीक है। उद्योग, उद्योग को आप लोग क्या कहते हो? इंडस्ट्रीज का नाम दिया करते हैं, ठीक है ना। इस जिले की इंडस्ट्री कौन कौन सी है, फेमस इंडस्ट्री। देखो जब भी पंचकुला नाम आता है ना तो आप तुरंत एक बात कहते हो क्या, H M T, Hindustan machine tools उद्योग। जब भी पंचकुला आपके आगे आता है तुरंत आप कह देते हो एच एम टी, यानी कि हिंदुस्तान मशीन टूल्स। ये एक ट्रैक्टर उद्योग है। और एच एम टी उद्योग है कहां पे सर? ये है प्यारे बच्चों पिंजोर के अंदर पड़ता है, ठीक है ना, पिंजोर। अभी तो मतलब फिलहाल की सिचुएशन देखा जाए तो इसके दरवाजे बंद हो चुके हैं, फिलहाल इसके दरवाजे बंद है, लेकिन HSSC के पेपरों में इसके दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। तो आप लोग क्या करिएगा, जब भी कभी पेपर में पूछा जाए एचएमटी उद्योग कहां पे है जी, भाग के जवाब देना है आपको, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट का आंसर देना है, या पिंजोर ऑप्शन में हो तो अप्रोप्रिएट लगा दीजिएगा, चल जाएगा जी, ठीक है जी। और पंचकुला के लिए इंडस्ट्री फेमस कौन सी है जी? और है जी E L E C T R O N I C S, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्रीज। यहां पे बहुत ही ज्यादा ग्रो है। मतलब मैं इलेक्ट्रॉनिक्स सिटी तो कतई नहीं कह रहा, इलेक्ट्रॉनिक सिटी हरियाणा की अंबाला है, ये बात तो बिल्कुल मत भूलिएगा। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण यहां पे भी बनते हैं, मतलब कई सारी इंडस्ट्रियां जो है यहां पे भी। अच्छा सर, इसके अलावा सर ने अभी एक नाम लिया था आपके आगे, क्या, नैनो इंडस्ट्रीज की बात करी थी, यानी कि नैनो इंडस्ट्रीज भी जो है ना वो भी कहां पे है, वो भी आपके पंचकुला में है। तो आपको मुख्य रूप से ये तीन ही इंडस्ट्रीज याद कर लेनी है, और ज्यादा इंडस्ट्रीज यहां पे है नहीं और ना ज्यादा प्रकार है उद्योगों के। ज्यादा प्रकारों में से ज्यादा जो पॉपुलर है वो तो एचएमटी है ही है, नो डाउट। के अलावा कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स और आजकल ज्यादा पॉपुलर हो रहा है नैनो इंडस्ट्री, और जो रायपुर रानी सर ने आपको बताई थी वो वाला इलाका।
ठीक है जी। अगला पॉइंट आप लोगों को पढ़ लेना है, क्या पढ़ोगे? टेम्पल्स पढ़ोगे, यानी कि इस जिले के आप लोग जो है वो मंदिर पढ़ने वाले हो। और भैया मंदिर जब पढ़ते हो तो आस्थाएं जाग जाती है, और आस्था के रूप में यहाँ पे सबसे ज्यादा जो फेमस मंदिर है वो कौन सा है जी? माता मनसा देवी का मंदिर जो है ना, माता मनसा, ठीक है ना, माता मनसा देवी का मंदिर है ये, जो बहुत बहुत ज्यादा फेमस मंदिर है हरियाणा के पंचकुला का। और इसको 1815 में राजा गोपाल सिंह ने बनाया था। ये भी चलो लिखना चाहें तो लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। इसको 1815 में बनवाया था। किसने बनवाया था? उस टाइम के राजा गोपाल ने, ठीक है ना, राजा गोपाल सिंह ने जो है ना इसे बनवाया था 1815 में। इस बात को भी आप याद कर सकते हैं। अब ये मंदिर जो है वो किस शैली पे आधारित है, ये सवाल भी आपके लिए कहीं ना कहीं बन जाए कि ये मंदिर जो है वो कौन सी शैली पे है। अब सर शैली पे कौन सी पे है, तो इस शैली का नाम है पंचायतन, ठीक है ना, पंचायतन शैली। पंचायतन शैली पे ये मंदिर जो है वो आधारित है। गुरुजी पंचायतन शैली का मतलब क्या है, ठीक है ना, पंचायतन शैली का मतलब क्या है? देखो हरियाणा के सारे के सारे मंदिर, भाई निन्यानवे परसेंट, भाई सौ परसेंट तो खैर कुछ नहीं होता, लेकिन निन्यानवे परसेंट मंदिर हरियाणा के पंचायतन शैली पे आधारित है। गुरुजी क्या मतलब, आपने सारे मंदिर पंचायतन शैली देखी है। पंचायतन शैली में क्या होता है भाई? देखो एक ऐसा ऐसा कमरा बनाया जाएगा, ठीक है ना, यहाँ पे भाई कान्हा जी को बिठाया जाएगा, ठीक है ना, लड्डू गोपाल को बिठाया जाएगा, अपने भगवान जी को बैठाया जाएगा कि भगवान जी आप यहाँ पे बैठ जाओ और हमें देते रहो, आशीर्वाद देते रहो, ठीक है ना, हमें आशीर्वाद देते रहो। ये भगवान जी बैठ गए यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, भगवान जी बैठ तो गए, लेकिन भगवान जी के सिर पे एक ऐसा गुबंद बना दिया जाएगा, ये गुबंद बना दिया, और यहाँ पे भगवान जी के सर पे एक ध्वजा भी, झंडा भी फहरा दिया जाता है आपका, और ये भगवान जी के लिए गेट हो गया आपका। बोलो ऐसा मंदिर देखा है आपने? अरे ऐसा ही तो मंदिर देखा है आपने। हरियाणा के निन्यानवे परसेंटेज यही तो मंदिर है, इसी को बोलते हो आप पंचायतन शैली। और जी माता मनसा देवी का मंदिर पूछ लिया जाए किस शैली पे आधारित है, पंचायतन शैली है। 1815 में राजा गोपाल सिंह ने जो है इसे डिजाइन किया था या उस टाइम पे जो है इसे बनाया था। इस बात को आप लोग जो है यहां से याद कर लीजिएगा डियर, ठीक है जी। ये तो बात आपको समझ में आ गई है। अब सुनिएगा अगली बात आप लोग, ये हरियाणा का बहुत बड़ा मंदिर है, मतलब बड़े मंदिरों में ये मंदिर का नाम शामिल है। बड़ा मंदिर है मतलब गुरुजी, बड़ा का मतलब ऐसा एरिया वाइज बहुत बड़ा है क्या? ना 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 ना, बड़ा आप उसी को कहते हो जिसमें चढ़ावा ज्यादा आता है, ठीक है ना, जिसमें पैसा ज्यादा आता है उसी को आप बड़ा कहते हो। इसमें चढ़ावा आता है बहुत ज्यादा, इतना चढ़ावा आता है, और जब ज्यादा चढ़ावा आने लग जाता है तो सरकार उसमें टू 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 करने लग जाती है, यानी कि सरकार का इंटरफेयर होने लग जाता है। और इसी वजह से उसके लिए एक बोर्ड गठित किया जाता है ऐसों के लिए, और उस बोर्ड को आप लोग क्या कहते हो, उस बोर्ड को आप लोग श्राइन बोर्ड के नाम से जाना करते हो, ठीक है जी, श्राइन बोर्ड। और क्योंकि ये कौन से मंदिर का है, क्योंकि ये है माता मनसा देवी मंदिर का बोर्ड है, इस करके जो है ना इसको मनसा श्राइन बोर्ड के नाम से पुकारते हैं, या माता माता मनसा, ठीक है ना, माता मनसा श्राइन बोर्ड के नाम से जानते हैं जी। इसका गठन वैसे हुआ था साल उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर जो है इसका गठन किया गया था। तो श्राइन बोर्ड का मतलब जो भी मंदिर बड़ा हो जाता है, यानी कि जो है ना आपका बेसिकली जो चढ़ावे के रूप में जो बड़ा हो जाता है, तो उसी के लिए एक श्राइन बोर्ड का गठन कर देते हैं। और ये मंदिर माता मनसा देवी नाम है तो उसी के नाम से माता मनसा देवी, ठीक है, ये पूरा बड़ा सा लिख देता हूं मैं यहाँ पे, क्या, माता मनसा, ठीक है, माता मनसा देवी, माता मनसा देवी श्राइन बोर्ड कब गठित हुआ था, उन्नीस सौ इक्यानवे में। अब कोई भी इस बोर्ड का अध्यक्ष कौन होगा जी, अंडर कौन, किसके अंडर आएगा ये, ये कभी भी ये बोर्ड होगा तो इस बोर्ड का अध्यक्ष होगा जी हमारा मुख्यमंत्री यानी कि सीएम। फिलहाल कौन है जी, फिलहाल तो हमारे है ही जी मनोहर, ठीक है जी, मनोहर और लाल बाल पाल कह दो इनको तो आप लोग, ठीक है ना, ये मनोहर लाल जी है फिलहाल। मतलब यूं समझो फिलहाल के लिए आप लोग क्या कि चढ़ावा चढ़ा के आए माता मनसा देवी के मंदिर में, लेकिन ये वास्तव में चढ़ावा चढ़ किसके चरणों में रहा है, मनोहर लाल खट्टर के चरणों में चढ़ रहा है फिलहाल चढ़ावा, ठीक है। तो ऐसा ही, ऐसा ही होता है खट्टर के चरण, मतलब ये बोर्ड है, सारा पैसा किसके पास में जाता है, बोर्ड के पास में जाता है, ठीक है। तो ये आपका डिपार्टमेंट या इस तरीके की चीजें आपको यहाँ पे याद कर देनी है डियर। एक बात और बताता हूं, इसी माता दे, माता मनसा देवी जो मंदिर है ना, इसमें कलश यात्रा निकाली जाती है। उस कलश यात्रा का नाम है जटायु यात्रिका, ठीक है। मैंने आपको थोड़ा टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी पर्यटक क्षेत्रों वाली, उसमें बताया था क्या कि जटायु, ठीक है, जटायु यात्रिका, ठीक है, जटायु यात्रिका करके कलश यात्रा निकाली जाती है। इस कलश यात्रा का नाम भी आप लोग याद कर सकते हो, ठीक है ना, कलश यात्रा। तो ये पूछ लिया जा सकता है आपसे कि माता मनसा देवी मंदिर की कलश यात्रा जटायु यात्रिका ही है और कुछ नहीं है, या जटायु यात्रिका का संबंध हरियाणा के किस जिले से है, तो भी आप आंसर क्या देने वाले हो, तो भी आप पंचकुला आंसर देने वाले हो। समझ में आ गया आपको बात? ठीक है सर जी, एक आपको मंदिर समझ में आ गया, तो दूसरा मंदिर समझो आप लोग। दूसरा मंदिर भाई साहब आप कौन सा समझने वाले हैं? दूसरा मंदिर बहुत छोटा सा है आपके लिए, भीमा देवी मंदिर याद कर सकते हो आप, ठीक है ना, भीमा देवी मंदिर। अब भीमा देवी मंदिर है कहां पे है? ये है तो पंचकुला में, लेकिन पंचकुला में कहां पे है सर? पंचकुला के पिंजोर में पड़ता है ये, ठीक है ना, पंचकुला के पिंजोर के अंदर पड़ता है जी यहाँ पे। ये पहली बात। दूसरी बात, इसका निर्माण किसने करवाया था? इसका निर्माण करवाया था गुर्जर प्रतिहार वंश में, मतलब इसका प्रतिहार वंश में जो है वो निर्माण हुआ है, प्रतिहार वंश, ठीक है, प्रतिहार वंश में इसका निर्माण किया गया है, ठीक है ना, निर्माण हुआ है।
टाइम पीरियड सर इसका, इसका टाइम पीरियड तो यूं समझिएगा आठवीं शताब्दी में, ठीक है ना, लगभग लगभग आठवीं शताब्दी में जो है ये मंदिर बना है। आठवीं में शुरू होकर लगभग बारहवीं शताब्दी में जो है ये पूरा हुआ है, ठीक है। बारहवीं शताब्दी के अंदर जो है, आठवीं से बारहवीं के बीच में ये मंदिर जो है ये बना है। इस बात को भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है जी। अब क्या बात है, इस मंदिर में भी कुछ यूनिक चीजें हैं, ठीक है। यूनिक क्या है जी? यूनिक ये है कि एक नसरुद्दीन महमूद थे, ठीक है ना, मतलब नसरुद्दीन महमूद मुस्लिम राजा कहिए, उन्होंने इस मंदिर को बारह सौ चौवन में नष्ट कर दिया, ठीक है ना, नष्ट कर दिया, ठीक है जी। लो जी, ये एक यूनिक बात है जो आपको पेपरों के लिए याद करनी है। बारह सौ चौवन में नसरुद्दीन महमूद ने, ठीक है ना, महमूद ने, ठीक है, इसे नष्ट कर दिया। कब किया? बारह सौ चौवन में जो है इसे नष्ट कर दिया जी, ठीक है। इस बात को आप लोग याद कर लीजिएगा। और ये मंदिर सर कौन सी शैली में बना हुआ है? जैसे उसकी आपको मैंने पंचायतन शैली बताई, तो इस मंदिर की शैली भी बता दो सर जी हमें। तो इस मंदिर की शैली जो है वो खजुराहो शैली है, ठीक है जी, खजुराहो, खजुराहो शैली है। इसे उत्तर भारत का खजुराहो भी कहा जाता है, ठीक है। इसी मंदिर को यहां दिख जाएगा क्या आपको? हाँ दिख जाएगा। इसे उत्तर भारत का, उत्तर भारत का खजुराहो भी कहते हैं, खजुराहो भी कहा जाता है इसे। इस बात को भी आप याद कर लीजिएगा, शैली खजुराहो और उत्तर भारत का खजुराहो भी कहा जाता है। ये जो नसरुद्दीन महमूद था ना, ये एक ऐसा राजा था जो बेसिकली बाकी जितने राजा थे वो क्या करते थे, अपने जो प्रजा थी उससे पैसा लेते थे, टैक्स लेते थे, उसी से अपना जीवन यापन करते थे। इसने कहा ना मैं प्रजा के पैसों पे नहीं पलने वाला। इसने क्या किया, खुद ही टोपियां बुन बुन के जो है अपना रोजगार चलाया था या अपना पेट जो है वो पाला था। लेकिन इसने ये काम तो गलत किया ही था। बारह सौ चौवन में नसरुद्दीन महमूद इनका नाम है और इन्होंने इसको नष्ट कर दिया था। इस शैली का नाम खजुराहो याद करना है। और प्रतिहार वंश या गुर्जर प्रतिहार वंश में इसका निर्माण हुआ था आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में। भीमा देवी मंदिर पड़ता है पिंजौर पंचकुला के अंदर। समझ में आ गया, इसे उत्तर भारत का खजुराहो कह दिया। एक मंदिर और की जगह पड़ी है हमारी, उसके बाद में इनको सबको रिवाइज कर लेंगे हम लोग यहाँ पे, ठीक है। ये तो बड़ा गजब का मंदिर है जी, पटियाला मंदिर, ठीक है। आहा, पटियाला का नाम सुनते जी तो कई सारी चीजें याद आती है। पटियाला पंजाब का शहर है, पता है ना आप लोगों को। पटियाला पैक भी है, ठीक है। पटियाला सूट भी होते हैं लड़कियों के, ठीक है जी। तो पटियाला सूट है, पटियाला शहर है और बहुत सारी चीजें हैं पटियाला। तो देखो अब क्या कर सकते हैं, ठीक है ना। लड़कों को तो समझ में आ गया, लड़कियों को सबको समझ में आ गया, क्योंकि उन्होंने पटियाला सूट याद किया, तुमने पटियाला पैक याद किया और किसी ने पटियाला शहर याद किया, और भैया मैं याद कर रहा हूं पटियाला मंदिर याद कर रहा हूं, ठीक है ना। पटियाला मंदिर कहाँ पे है जी? पटियाला मंदिर पंचकुला के अंदर है। भगवान कौन से हैं जी ये? भगवान है हर हर भोलेनाथ, यानी कि शिव भगवान है, ठीक है ना।
शिव भगवान है भाई। फटाफट आप लोग कमेंट में भोलेनाथ की जय कर दीजिएगा जी, ठीक है। तो हर हर भोलेनाथ हो गए, शिव भगवान है ये जी। बना कब था ये मंदिर, यानी कि इस मंदिर का निर्माण कब हुआ है? इस मंदिर का निर्माण हुआ है 1840 में जो है इस मंदिर का निर्माण हुआ है। सर इसका निर्माण करवाया किसने है? एक सिख शासक थे, ठीक है, कौन थे? सिख शासक थे। नाम क्या था सर जी उनका? करम सिंह। क्या नाम था? करम सिंह। करम सिंह ने कर्म किया और भगवान शिव के, शिव की कृपा बनी होगी करम सिंह पे, तभी उन्होंने पटियाला मंदिर बना दिया जी। बात समझ में आ गई आप लोगों को, ठीक है ना, अच्छे से समझ में आ गई। गुरुजी इसकी शैली भी बता देते तो चल जाएगा। लो जी शैली बता देते हैं। इस मंदिर की शैली भी क्या है? पंचायतन शैली है। कौन सी शैली है जी? पंचायतन शैली है। जिस टाइप से बाकी मंदिर बने हुए हैं हरियाणा के, वैसे वैसा मंदिर तो ये भी बना हुआ है। चलिए जी, तीन मंदिर मैंने लिख दिए, तीनों को आप लोग एक सेकंड में रैप अप करिएगा, क्विक रैप अप में लेके आते हैं। उद्योगों की बात करते हैं, इंडस्ट्रीज की, तो एचएमटी है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स, हालांकि बंद है वर्तमान में लेकिन कोई बात नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्रीज है, नैनो इंडस्ट्रीज है यहाँ पे। मंदिरों में माता मनसा देवी मंदिर है, 1815 में राजा गोपाल सिंह जो है ना, उन्होंने इसका जो है ना वो निर्माण किया था, मनी माजरा में किया था वैसे, ठीक है। 1815 के अंदर। शैली का नाम क्या है? पंचायतन शैली। बहुत बड़ा मंदिर है, इतना बड़ा है तो पुजारियों से नहीं संभाला गया, ताऊ जी खुद ही आगे संभालने के लिए। तो एक श्राइन बोर्ड का गठन हुआ था 1991 में, इसके अध्यक्ष हमेशा हमारे मुख्यमंत्री साहब ही होते हैं, ठीक है। और जटायु यात्रिका जो है यहाँ पे कलश यात्रा करके निकाली जाती है। एक भीमा देवी मंदिर है पिंजौर में, प्रतिहार वंश का में इसका निर्माण हुआ था, 8वीं से 12वीं शताब्दी में जो है ये बना हुआ है। 1254 में नसरुद्दीन महमूद ने इसे नष्ट किया था। शैली कौन सी है? खजुराहो की, इस करके इसको हरियाणा का खजुराहो भी कहा जाता है। पटियाला, पटियाला पैक लगा के बात करते हो तो पंचकुला में है, भगवान भोलेनाथ से संबंधित है। निर्माण 1840 में हुआ था जी, और सिख शासक करम सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। शैली पंचायतन है जी। बात पल्ले पड़ गई, फटाक से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा और आगे बढ़ते हैं हम लोग, बाकी बातों को भी करते हैं हम लोग, ठीक है, फटाफट कर लेते हैं हमारा। आगे हमारी थोड़ी सी और बातें रहती है, मंदिर और, और मेलों की बात रहती है, कुछ गार्डन्स की बात रहती है, और ऐसे करके हमारा ये आज ही के लेक्चर में जो है वो जिला भी पूरा हो जाएगा, आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी हमें। हाँ चलो जी सर, तो आगे के मंदिर बता दो जी हमें कौन कौन से हैं। चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है।
चलो डियर, समझते हैं अगला जिला आपका, ठीक है, सॉरी अगला जिला क्या, अगला पॉइंट आपका, अगला मंदिर इसका, ठीक है ना। तो अगला जो मंदिर है आपका, जिस नाम से चंडीगढ़ शहर बना हुआ है, चंडी मंदिर, ठीक है, चंडी मंदिर बस लिख लेना, आराम करो, ठीक है ना, चंडी मंदिर लिखना आपको, ठीक है ना, चड्डी मंदिर, चड्डी मंदिर नहीं चंडी मंदिर, ठीक है। अच्छा सर, ये तो आपका अब इसी नाम से आपका बना हुआ है, चंडीगढ़ शहर बना हुआ है पूरा पूरा, ठीक है ना। अब सर बताइएगा ये क्या है? बेसिकली ये हमारे भारत में इक्यावन जो शक्तिपीठ है, ठीक है ना, इक्यावन जो शक्तिपीठ है, उन इक्यावन शक्तिपीठों में से एक माता चंडी का भी नाम आता है। इसी करके उन्हीं के उन्हीं के नाम को सम्मान देते हुए इस चंडीगढ़ शहर का नाम रखा गया है, ठीक है जी। एक तो इंपॉर्टेंट बात हुई आपकी ये। एक इससे सवाल एक पूछा जाता है आपका क्या कि हरियाणा और पंजाब का जो हाई कोर्ट है, ठीक है ना, हरियाणा और पंजाब का मैं यहां लिख देता हूं आपके लिए क्या कि हरियाणा और हरियाणा और पंजाब, ठीक है, हरियाणा और पंजाब, हरियाणा और पंजाब का सीबीआई, सीबीआई जो ब्रांच है, सीबीआई ब्रांच का हेडक्वार्टर, ठीक है, सीबीआई ब्रांच का, सीबीआई ब्रांच का हेडक्वार्टर जो है ना वो कहां पे है, वो इसी मंदिर के पास में है। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना पड़ेगा, बहुत जरूरी है, याद करना पड़ेगा, ठीक है सर। अगली बात क्या याद करनी है सर मुझे, अगली बात मुझे यहां पे याद करनी है, इंडियन आर्मी का पश्चिमी कमांड का भी हेडक्वार्टर यहां पे है। एक तो हेडक्वार्टर ये याद किया आपने, एक आपको याद करना है हमारे भारत की जो भारतीय वायु से सॉरी थल सेना है, इंडियन आर्मी की बात करते हो आप, इंडियन आर्मी का पश्चिमी कमांड का, ठीक है ना, पश्चिमी कमांड का हेडक्वार्टर कहां पे पड़ता है, तो इसी मंदिर के पास में इंडियन आर्मी का पश्चिमी कमांड का हेडक्वार्टर है। ये बात भी आप लोग याद करे रखिएगा। और बात क्या याद करें सर जी हम लोग, और बातें हम लोग यहाँ पे कोई मेन बात आपको नहीं याद करनी है, बस इतनी ही बात याद करनी है आप लोगों को यहां से। एक मंदिर और कर लो हरियाणा का आप लोग, माता समलोठा का मंदिर याद कर लो बस आप लोग, ठीक है ना। एक मंदिर और याद कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, ये एक मंदिर हो गया हमारा, और एक मंदिर और कर लेते हैं हम लोग, माता समलोठा, ठीक है ना, माता समलोठा का मंदिर। इन मंदिर की बात की जाए हरियाणा के अंदर कहां पे, बस इतनी बात याद कर देना, ये पड़ता है डियर आपका पिंजो मोरनी में, ठीक है ना, ये मंदिर पड़ता है आपका मोरनी। और मोरनी कहां पे है जी, नो डाउट आप पढ़ क्या रहे हो, पंचकुला ही तो पढ़ रहे हो ना आप लोग, ठीक है ना। एक जगह है आपकी मोरनी, और मोरनी पहाड़ी आपके लिए बहुत ही फेमस वाली पहाड़ी है, ठीक है।
स्मालसन नाम की एक जगह है, स्मालसन पे ये मंदिर बना हुआ है, ठीक है। बेसिक याद करना है, कोई ज्यादा इतना आपको टेंशन नहीं लेनी है इसकी, ठीक है। चंडी मंदिर अच्छे से याद करना है आपको, इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है ये, और हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट की सीबीआई ब्रांच की शाखा का हेडक्वार्टर है, इंडियन आर्मी के पश्चिमी कमांड का भी हेडक्वार्टर हो गया आपका, ठीक है जी। समझ में आ गया होगा इतनी बात आपको, ठीक है। अब अगला इंपॉर्टेंट आता है पॉइंट आपका, मेलों के बारे में पढ़ते हैं। जिला पढ़ रहे हो तो मेलों के बारे में भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पे कौन कौन से मेले लगते हैं, ठीक है ना। मेलों, मेले दिलों के, ओहो दिलों के मेले नहीं लगते यहाँ पे, कोई और मेले लगते हैं। पहला मेला लगता है जी आम का मेला। आहा, आम का नाम लेते हो, अरे आपने थोड़े दिन पहले एक वीडियो देखा क्या, दुनिया का सबसे महंगा आम दो लाख सत्तर हजार का, जापान का आम मध्य प्रदेश में। मुझे उसकी वेराइटी का नाम याद नहीं आ रहा, मैं पे कुछ था, पर देखा होगा व्हाट्सएप पे आपने। बाप रे बाप, मतलब एक आम खाने के लिए लोन लेना पड़ेगा लगता है। चलो जी, आम का मेला, आम का मेला ये कहाँ लगता है जी? ये लगता है डियर पिंजोर में लगता है, ठीक है ना। ये कहाँ लगता है जी आपका? ये लगता है पिंजोर के अंदर। पिंजोर गार्डन जो है ना आपका, पिंजोर या यादविंदर गार्डन आपने कभी सुना हो, ठीक है ना, तो वहां पे ये मेला लगता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। पिंजोर के यादविंदर गार्डन में लिख देते हैं, चलो ठीक है, यादवेंद्र गार्डन के अंदर लगता है। बाकी पिंजोर का नाम आते है आपके दिमाग में, वैसे भी यादवेंद्र गार्डन ही आता ही है, अपने आप ही आता है, ठीक है। सर कब लगता है ये आपका और कब से लगा आ रहा है? वैसे तो ये आपका लगता है जुलाई महीने में, ठीक है ना, जुलाई महीने में, जुलाई के प्रथम वीक में, अब लगने वाला ही समझो आप लोग, जुलाई के प्रथम सप्ताह में, सप्ताह में, ठीक है ना, जुलाई के फर्स्ट वीक में लगता है आपका ये, ठीक है। पिछली साल 2020 में ये नहीं लगा था क्योंकि कोविड नाइनटीन की सिचुएशन थी। इस बार देखो उम्मीद तो है, बाकी देखते हैं इसके ऊपर क्या रहता है। दुनिया भर की बहुत सारी आम की टेक्निक होती है, मतलब आम की वो वेराइटीज होती है और एक साथ प्रदर्शित की जाती है यहाँ पे, ठीक है ना। तो इस बात को जो है आप लोग याद कर लीजिएगा। अच्छा, ये कब से स्टार्ट, पहली बार कब लगा था? 1992 में, ठीक है ना, उन्नीस सौ बानवे में पहला लगा था ये, ठीक है ना, पहला लगा था आपका आम का मेला। ये एक मेला हुआ, और कोई मेला है जी? हाँ बिल्कुल है। कौन सा मेला है जी? काली माता का मेला है, ठीक है जी, काली माता का मेला। तो काली माता का मेला है, ये कहाँ पे लगता है? कालका में लगता है, ठीक है ना, कालका में, ये कालका में लगता है, ठीक है। अच्छा, और कहाँ वैसे मतलब कालका में एग्जैक्ट अगर आप जगह की बात करते हो यहाँ पे, ठीक है, तो गुरुद्वारा है यहाँ पे एक, ठीक है ना, गुरुद्वारा है, ठीक है ना, गुरुद्वारा, गुरुद्वारा नाडा साहिब है, कभी सुना हो आप लोगों ने, ठीक है ना, नाडा साहिब ये बहुत फेमस है, पंचकुला का गुरुद्वारा, इसको भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। सोलह सौ सतासी से अट्ठासी के बीच में इसका जो है वो निर्माण हुआ था, सोलह सौ सतासी से अट्ठासी के बीच में जो है इसका निर्माण हुआ था। इस बात को भी आप लोग जो है यहाँ से याद कर सकते हैं, ठीक है जी। एक्चुअली मैं आपको बताता हूं तो ये जो नाडा साहिब वाली जगह है ये बहुत फेमस किस लिए हो गई है हरियाणा के अंदर? ये इसलिए फेमस हो गई है क्योंकि गुरु गोविंद सिंह जो है, जो सिखों के दसवें गुरु थे, ठीक है ना, वो आपके बेसिकली यहाँ पे आके सबसे पहली बार रुके थे, ठीक है ना। गुरु गोविंद सिंह जी आ, मतलब अपने जीवन की पहली लड़ाई लड़के और यहाँ पे ही आके रुके थे, ठीक है ना, भगानी की लड़ाई लड़के और यहीं पे आके रुके थे। तो काली माता का मेला आपने याद कर लिया, गुरुद्वारा नाडा साहिब है पंचकुला का, ये भी आपने जो है याद कर लिया। अब आप गार्डन्स की ओर बात कर लीजिएगा, मेलों में यही फेमस थे आपके, लेकिन एक गार्डन की बात करते हैं हम लोग, दिल गार्डन गार्डन की बात करें हम लोग, तो एक आपको अभी मैंने बताया था यादवेंद्र गार्डन, ठीक है ना, यादवेंद्र, ठीक है। सर यादवेंद्र गार्डन का कोई नाम है क्या दूसरा? हाँ जी, इसको मुगल गार्डन के नाम से भी पुकारा करते हैं हम लोग, ठीक है। सर इसका निर्माण जो है ना, इसका निर्माण जो है ना, निर्माण वो कब हुआ था, ठीक है ना, इसका निर्माण जो है वो कब हुआ था, तो इसका निर्माण हुआ था सत्रहवीं शताब्दी में, ठीक है जी। कौन सी शताब्दी में हुआ था? सत्रहवीं शताब्दी में जो है इसका निर्माण हुआ था। किसने किया था? औरंगजेब का चचेरा भाई था, ठीक है जी। लिख देते हैं हम लोग यहाँ पे औरंगजेब, औरंगजेब का, औरंगजेब का चचेरा भाई, ठीक है, और उसका नाम आपको पता ही होगा, फिदई खान, ठीक है जी। क्या नाम था? फिदई खान। हरियाणा के पेपर में ग्राम सचिव में आ चुका है ये, ठीक है ना, फिदई खान, याद रखिएगा, औरंगजेब का चचेरा भाई फिदई खान, इसका जो है वो निर्माण किया था, इन्होंने इसका निर्माण किया था। उत्तर भारत का नंदनवन भी कहलाता है ये, ठीक है ना, उत्तर भारत का, उत्तर भारत, उत्तर भारत का, उत्तर भारत का ये नंदनवन भी कहलाता है, नंदन वन भी कहलाता है। इस बात को भी आप लोग यहाँ पे याद कर सकते हैं। यादवेंद्र गार्डन के अलावा और कोई गार्डन है जी यहाँ पे? हाँ जी, एक गार्डन और है आपका, जिसको आप लोग कैक्टस गार्डन भी कहते हैं। उत्तर भारत का सबसे बड़ा गार्डन है, ठीक है ना, कैक्टस गार्डन, ठीक है ना, उत्तर भारत का सबसे बड़ा गार्डन है कैक्टस गार्डन है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। कैक्टस गार्डन है, इसके वास्तुकार आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना, वास्तुकार, इसके वास्तुकार का नाम आपको पता होना चाहिए, जे एस सरकारिया। क्या नाम है जी? जे एस सरकारिया, ठीक है ना। उत्तर भारत का सबसे बड़ा गार्डन जे एस सरकारिया जो है ना, इसके वास्तुकार है, मतलब इसके डिजाइन किया था, इस बात को भी आप याद रख लग सकते हैं, ठीक है डियर। चलो जी, इसको एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं आप लोग, क्या कि गार्डनों में यादवेंद्र गार्डन ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मुगल गार्डन भी कहते हैं, निर्माण सत्रहवीं शताब्दी में हुआ था, औरंगजेब के चचेरे भाई ने किया था, फिदई खान ने, ठीक है। उत्तर भारत का नंदनवन भी कहते हैं। कैक्टस गार्डन जिसका वास्तुकार का नाम क्या है, जे एस सरकारिया, और ये भारत का, उत्तर भारत का सबसे बड़ा गार्डन है, इस बात को भी आप लोग यहां से याद करे चल सकते हैं, ठीक है डियर। काली माता का मेला हो गया, गुरुद्वारा नाडा साहिब हो गया आपका, ठीक है ना, जहां पे सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी जो है अपनी पहली लड़ाई लड़के आके रुके थे, तो करके काफी फेमस जो है वो माना जाता है आपका, ठीक है।
और क्या इंपॉर्टेंट बात यहां से आप लोग याद कर सकते हैं, ठीक है, कैक्टस गार्डन के अलावा। अब देखो गार्डन तो पूरे हुए, आप लोग अब लास्ट में जो है इन चीजों को क्या याद करोगे, पर्यटन स्थल के रूप में याद करोगे, ठीक है। हरियाणा के पर्यटन स्थल पंचकुला में कौन कौन से हैं। जब भी पर्यटन की बात आती है तो मैं बार बार कह रहा हूं, क्या मोरनी की बात कर रहा हूं। मोरनी में अभी रिसेंटली 20 जून 2021 को हरियाणा के मुख्यमंत्री साहब ने जो है आपका जो है वो स्टार्ट किया है पर्यटक स्थल, नई नई पर्यटक स्थलों का स्टार्ट किया है, उद्घाटन किया है। आपने जो है उनको पढ़ा भी होगा, पैराग्लाइडिंग वगैरह जो है गेम है, मोटर बोट है, उनकी शुरुआत की है पंचकुला मोरनी से ही, ठीक है। ये तो पर्यटन स्थल हो ही गया आपका। एकमात्र पहाड़ी है हरियाणा के अंदर जो बढ़िया है, अब यूं नहीं कह सकते आप पहाड़ियां तो और भी तोशाम की भी पहाड़ियां, लेकिन वो कोई पर्यटक स्थल के अंदर नहीं कह सकते आप इतनी, ठीक है। और कौन सा है जी, और है रामगढ़, ठीक है ना, और है आपका रामगढ़ का किला, रामगढ़ का किला, रामगढ़ का किला जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका दरवाजा बहुत ऊपर है, ठीक है ना। इसके दरवाजे को जो है ना वो गिनीज बुक में इसका नाम जो है दर्ज किया गया है, ठीक है ना, गिनीज बुक में, गिनीज बुक में। कोई कमेंट में मुझे लिख के बता सकता है कि इसके दरवाजे की हाइट कितने फिट है, 35 फीट है, 75 फीट है, 45 फीट है, सौ फीट है। ये ऑप्शन दे दिए मैंने आपको, तो बताइएगा मुझे कि इसकी दरवाजे की हाइट कितने फीट है। वैसे इसको, इसका बहुत ऊंचा है, इस वजह से इसका गिनीज बुक में जो है इसका नाम दर्ज कर दिया गया है। इस बात को भी आप लोग जो है यहां से याद कर सकते हैं, ठीक है। और क्या है जी, और है यहाँ पे टिक्कर ताल, हरियाणा एचटेट में पूछी गई थी ये झील, ठीक है। टिक्कर ताल झील है एक्चुअली, यहाँ की टिक्कर ताल झील है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी एरिया के अंदर अभी रिसेंटली एक्चुअली जो पैराग्लाइडिंग क्लब है वो अभी रिसेंटली जो मिल्खा सिंह जिनका देहांत हुआ है उन्हीं के नाम पे रख दिया गया है। ये टिक्कर ताल क्षेत्र के अंदर ये पैराग्लाइडिंग क्लब जो है खोला गया है, ठीक है जी। और क्या है जी, और माउंटेन क्वेल नाम का भी एक है यहाँ पे, माउंटेन, ठीक है, माउंटेन क्वेल, माउंटेन क्वेल नाम का एक पर्यटक स्थल है, उसको भी आप लोग याद कर सकते हो, ये भी पंचकुला के अंदर ही पड़ता है आपका। समझ में आओगे आप लोग बातें इतनी, ठीक है जी, इतनी बातें हम लोग समझ जाएंगे। अब हमें कुछ और बहुत ही महत्वपूर्ण सी बातें कर लेनी है, ठीक है ना, लास्ट में, ठीक है। उसके अलावा आप लोगों को वैसे सेंटर में एक गिद्ध प्रजनन केंद्र, वैसे मैं आपको ये प्रजनन केंद्र वगैरह जो है ना ये अलग से करवाऊंगा, ठीक है ना, लेकिन गिद्ध प्रजनन केंद्र जो है ना अभी सुन लो आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, गिद्ध प्रजनन केंद्र, ठीक है, प्रजनन केंद्र। अब ये गिद्ध प्रजनन केंद्र जो है ना ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वल्चर्स जो होते हैं वो नेचर प्यूरिफायर होते हैं, ठीक है, नेचर प्यूरिफायर होते हैं, और एक्चुअली जो है ना ये धीरे धीरे गिद्ध खत्म होते जा रहे हैं, उनकी किडनी खराब हो होके, बहुत सारे जैसे आपको जो है एस्प्रिन वगैरह टेबलेट है, ऐसी टेबलेट्स की वजह से उनकी किडनी खराब होती जा रही है और वो मरते जा रहे हैं। तो इनके बारे में जितने भी आपके प्रजनन केंद्र वगैरह, इनका एक अलग से सेपरेट वीडियो बना के समझा दूंगा। अभी के लिए याद भी कर सकते हो, 2006 में स्थापित हुआ था गिद्ध प्रजनन केंद्र जो है यहीं पे ही है। बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य भी है आपका, ठीक है ना।
तो ये तो बात आपकी है, हो ही गई है। अब आप मुद्दे की बात करें यहाँ पे जो ज्यादा जरूरी जो हमें समझ लेनी है, मैंने आपको कहा था यहाँ पे कुछ पुराने नामों की बात करी थी, ठीक है। एक आप लोगों ने कालका पढ़ा था अभी, ठीक है, कालका, कालका को पाणिनि की अष्टाध्यायी में कालकूट कहा गया था, ठीक है ना, कालकूट के नाम से पुकारा गया है, तो आप लोग इसको जरूर याद रखिएगा, कालकूट को याद रखिएगा। पिंजौर को जो है विराट नगर भी कहा कहते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, जो पिंजौर है आपका, ठीक है, ये पिंजौर, पिंजौर को आप विराट नगर, क्योंकि महाभारत काल में जो है विराट नाम का नगर इसी से संबंधित था। पंचपुर तो कहते ही कहते हैं, लेकिन विराट नगर भी कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसी पिंजौर को हरियाणा में 360 बावड़ियों का नगर भी कहते हैं, बावड़ी, ठीक है ना, 360 बावड़ी का नगर भी जो है इसे ही पुकारा करते हैं पिंजौर को ही। इस बात को भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है जी। और हर साल जो है ना पिंजौर में विराट उत्सव होता है, ठीक है, एक ये भी याद कर सकते हो, विराट उत्सव कहाँ मनाया जाता है, विराट, विराट उत्सव, विराट उत्सव जो है वो हर साल मनाते हैं कहाँ पे, पिंजौर के अंदर, ठीक है, पिंजौर के अंदर मनाते हैं, हर बार मनाया जाता है। तो पहली बार कब मनाया होगा सर, ये भी पता होना चाहिए। पहली बार साल 2006 में जो है पिंजौर के अंदर विराट उत्सव मनाया गया था। इस बात को भी आप लोग याद कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है डियर, ये तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को। चलो जी, अच्छी बात है। अगली बात क्या करें जी हम लोग, अगली बात हम लोग यहां से करने की कोशिश करते हैं क्या कि यहाँ के प्रमुख व्यक्ति कौन-कौन से हैं आपके, फेमस व्यक्तियों की बात करते हैं हम लोग, ठीक है ना, कि कौन-कौन से व्यक्ति जो है यहाँ के फेमस रहे हैं उनकी बात कर लेते हैं हम लोग, जो मेन मेन व्यक्ति हैं। तो एक व्यक्ति है जिनका नाम आपको याद रखना है, अरुणा आसिफ, ठीक है ना, अरुणा आसिफ। अरुणा आसिफ को आप लोग अच्छे तरीके से याद रखिएगा क्योंकि इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। अरुणा आसिफ अली जो है इनका संबंध है हरियाणा के कालका से, ठीक है, पहला इंपॉर्टेंट हुआ। क्यों, कौन थी ये? ये समाज सेवी, ठीक है ना, समाज सेवी। और क्या जी इनके पास में, और इनके पास में डिपार्टमेंट पत्रकार, ठीक है ना, समाज सेवी, पत्रकार, और क्या है जी, और थी ये लेखिका भी थी, ठीक है ना, लेखिका, ठीक है जी, और भी कोई थी जी ये, ठीक है, और इनका संबंध था राजनीति से भी संबंध था इनका, ठीक है ना, और इनका संबंध राजनीति से भी था। भाई आपके पेपर में अब सवाल बन सकता है कि अरुणा आसिफ अली का संबंध इनमें से किस किस से था, समाज सेवी, पत्रकार, लेखिका, राजनीति, इन सभी से ही था। इनमें से कोई एक और दे सकते हैं, सिंगर वगैरह दे दे, तो आप लोगों को वो ऑप्शन जो है वो हटा लेना है। उन्नीस में इनका निधन हुआ, ठीक है ना, उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में इनका हो गया निधन। और जैसे ही ये मरी तो सरकार यूं समझिएगा इनके मरने का इंतजार कर रही थी, उन्नीस सौ सत्तानवे में दे दिया इन्हें क्या, भारत रत्न दे दिया, ठीक है ना, भारत रत्न, ठीक है ना, भारत रत्न दिया गया, भारत रत्न। मरने के बाद में कभी कोई अवार्ड दिया जाता है तो इंग्लिश वोकैब में उन्हें पोस्टुमस के नाम से जानते हैं हम लोग, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्हें भारत रत्न दिया गया और जो अवार्ड पाने वाला होता है उसको पोस्टुमसली के नाम से भी आप लोग पुकारा करते हैं, ठीक है डियर। चलो जी, ये बात आपको अरुणा आसिफ अली से याद कर लेनी है, कालका से इनका संबंध था, ये याद कर लेनी है, मरी कब थी, क्या थे क्या नहीं था, बता दिया आपको मैंने। और एक व्यक्ति आपको याद कर लेने हैं, ठीक है ना, और एक व्यक्ति आपको याद करने हैं अजुम, ठीक है ना, अजुम, अजुम शायर, अजुम शायर, इनका क्या था जी, ये थे कवि, ठीक है ना, बस इनकी इतनी सी बात करनी है, इनका संबंध मतलब कवि से था। विधानसभा में विधायकों की बात करते हैं सर जी, कौन कौन से विधायक हैं आपके यहाँ पे? एक तो मैंने अभी जिक्र किया ही था आपके आगे, किसका जिक्र किया था? प्रदीप चौधरी का। और प्रदीप का तो मैंने इसलिए जिक्र किया था आपके आगे, इसलिए कि प्रदीप जो है ना उनकी विधायकी अभी रिसेंटली रद्द की गई थी। कहां के? कालका, ठीक है ना, कालका, कालका के विधायक हैं प्रदीप, ठीक है ना, प्रदीप है कालका के विधायक। पहली बात हुई आपकी। दूसरी जो है आपको बात याद करनी है यहाँ पे क्या, दूसरे आपको विधायक के अलावा याद करना है जो हमारे हरियाणा के विधानसभा के आपके जो है अध्यक्ष हैं, जिनका नाम क्या है आपका, जिनका नाम है ज्ञानचंद, ठीक है ना, जिनका नाम है आपका ज्ञानचंद, ठीक है ना, ज्ञानचंद गुप्ता, ठीक है ना, ज्ञानचंद गुप्ता, इनको आप नॉलेज भी कह सकते हो, नॉलेज चंद गुप्ता भी कह सकते हो, हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष हैं। इस बात को भी आप लोग जो है यहां से याद कर सकते हैं डियर। प्रदीप चौधरी कालका से, ज्ञानचंद पंचकुला के विधानसभा के अध्यक्ष हैं। समझ गए आप लोग इतनी बातों को? चलो जी, अच्छी अच्छी बात है, समझ गए। अब फटाफट छोटी छोटी बातों को और भी आप लोग कर सकते हो। जैसे आपसे एक सवाल पूछा जा सकता है, इस जिले की मिट्टी जो है ना उसका प्रभाव कैसा है, तो इस जिले में जो है ना आपकी मिट्टी किस प्रकार की है। हरियाणा की लगभग मिट्टी जो है ना वो आपकी दोमट प्रकार की है, दोमट और इसका हल्का हल्का लाल सा रंग आया करता है आपका, ठीक है ना, तो ऐसा कुछ पढ़ सकते हो। नदियां आपको, ठीक है, मिट्टी से खैर कोई जितना वो लेना देना नहीं है, नदी, नदी आपके लिए बहुत जरूरी सवाल बनता है, ठीक है ना, कि इस, इस जिले की जो है ना आपकी रिवर, या आप लोग जो बात करते हैं रिवर्स की बात करते हैं, कौन कौन सी रिवर्स है आपकी, ठीक है, तो एक नदी है आपकी यहाँ पे घग्गर नदी है, ठीक है ना, घग्गर नदी है, घग्गर, और एक आपकी यहाँ पे नदी आप याद करिएगा कौशल्या है, ठीक है ना, घग्गर और कौशल्या आप दोनों नदियों को याद करिएगा। फसल आपसे पूछ लिया जाए कौन कौन सी फसल है, फसल आप लोगों को याद करना है यहाँ पे, एक तो गेहूं है और नो डाउट दूसरी कौन सी होगी आपकी, गेहूं और चावल, ये दो आप लोगों को अच्छे से याद कर लेनी है। नेशनल हाईवे भी पूछे जा सकते हैं भाई, कौन कौन से नेशनल हाईवे है यहाँ पे क्रॉस हो रहे हैं, तो national highway, national highway number 21 और 22, 72, 73, ठीक है, ये यहां यहां से क्रॉस हो रहे हैं, आप लोग ये याद कर लीजिएगा आप लोग।
हरियाणा में वन सबसे ज्यादा है, ठीक है ना, हरियाणा में वन जो है ना, वन सबसे ज्यादा है, वन सबसे ज्यादा है आपके, वन सबसे ज्यादा है मतलब कितने परसेंटेज है जी आपके, आपके बयालीस दशमलव पांच चार प्रतिशत है। अब देखो यमुनानगर पढ़ाऊंगा तो मैं आपको और रेशियो बताऊंगा। ये वन सबसे ज्यादा का कहने का मतलब इस जिले में बाकी जिलों से ज्यादा है। मैं आपको पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर तीनों को कंपेयर करके बताऊंगा कि किसमें परसेंटेज के आधार पे ज्यादा है, कौन-कौन से आंकड़ों के आधार पे किसको ज्यादा बताया गया है। तो अभी आप लोग इसमें पैनिक मत होइएगा कि सर हमने यमुनानगर पढ़ा था, अभी यमुनानगर हो गया, अंबाला हो गया, सारी चीजें बताऊंगा, टेंशन ना लेना आप लोग। फिलहाल के लिए परसेंटेज बता दिया आपको मैंने, बस आप परसेंटेज याद कर लेना, बयालीस दशमलव पांच चार है। उत्तरी जिलों के अंदर इसका जो है आपका ये वन ज्यादा है, ये पॉइंट आप लोग याद कर सकते हो। जनसंख्या वगैरह बता दी है मैंने, जनसंख्या घनत्व भी अगर पूछा जाए आपसे तो बता सकते हो, 625 व्यक्ति घनत्व है आपका, ठीक है ना। साक्षरता दर भी आपकी ठीक ठाक ही है, मतलब अच्छी है, ठीक ठाक तो क्या कहें, लिटरेसी रेट लगभग लगभग आप यूं कहिएगा 83% के अराउंड है, ठीक है ना। 83% जो है यहाँ की साक्षरता दर है, यहाँ के लोग पढ़े लिखे हैं, ठीक है ना। अच्छा, और दूसरी बात क्या याद करोगे, सेक्स रेशियो भी पूछा जा सकता है, ठीक है। 2011 के अकॉर्डिंग तो 873 है, ठीक है ना, 873 हजार पे, मतलब 1000 लड़कों पे 873 लड़कियां हैं, ये बात भी याद कर सकते हो। मतलब महिला पुरुष भी सर आप अगर पूछा जाए कि पढ़े लिखे कौन से ज्यादा है, तो देखो 83% तो ओवरऑल है, पुरुषों लगभग की बात करते तो 88% है, 88.6 के आसपास है, और फीमेल की बात की जाए तो लगभग 77.5 के आसपास है, पढ़े लिखे की बात कर रहा हूं यहाँ पे मैं, ठीक है डियर। और बढ़े कितने हैं सर, मतलब 10 सालों में बात करें दशकीय वृद्धि कितनी हुई है, तो दशकीय वृद्धि लगभग नौ पॉइंट उन्नीस पॉइंट तीन परसेंटेज के आसपास हुई है। ये डेटा आपका बहुत ही ज्यादा जो है ना यूं कहिएगा फैक्चुअल हो जाता है, और ज्यादा फैक्चुअल डेटा में फिर यूं होता है कि कोई याद ही करना पड़ता है उसे। मुद्दे वाली बातें आप लोगों ने यहाँ पे समझ ली है, मेरे हिसाब से आपको ये पंचकुला जिला समझ में आ गया। जो बहुत ही खास चीजें हैं वो सारी मैं आपको यहाँ पे एक कंपाइल करके बता चुका हूं, मेरे हिसाब से आपको चीजें समझ में आ गई है, ठीक है डियर, समझ में आ गई होगी। ये आपके लिए एक, मतलब यूं कहिएगा पेपर के लिए संजीवनी बूटी जैसा काम करने वाला लेक्चर था, ठीक है। तो चलो जल्दी मिलेंगे एक नए लेक्चर में, तब तक के लिए मुस्कुराते रहना। Thank you so much.